ये सनातन है। जो नहीं जुड़ेंगे वो नहीं जीतेंगे, ये सनातन है। तो सनातन नियम में आओ। ये असनातन नियम में जब तुम आते हो तो उससे नहीं हो, हो पाते बात। इसलिए ये जो संविधान का जो डर हमारे सर पे और ये सारे लोग जो लगे पड़े हैं एक दूसरे से, एक दूसरे को ये कहने के लिए कि जी संविधान खतरे में, संविधान, कोई संविधान खतरे में नहीं है। आप आज इकट्ठे हो जाओ, जो चाहो वो लिख लो संविधान में, जो चाहो वो सारे के सारे अधिकार अपने नाम लिख लो, पर इकट्ठे तो हो जाओ। लोगों को दूसरों को कहते रहते हो, अरे उसने संविधान फाड़ दिया, उसने संविधान जला दिया, उसने ये कर दिया, उसने वो कर दिया। अरे भैया, जो लोग इकट्ठे नहीं होते उनके संविधान फटते ही हैं। जो लोग इकट्ठे नहीं होते उनके संविधान के पन्ने पन्ने बिखरते हैं। जो लोग इकट्ठे नहीं होते उनके संविधान बदलते ही हैं, पर जो इकट्ठे हो जाते हैं उनके संविधान बच जाते हैं। दो अप्रैल अट्ठारह को इकट्ठे हुए ना, तो दो अप्रैल अट्ठारह को इकट्ठे हुए तो संविधान का जो एक नियम बदला था वो कैसे बच गया, कैसे रुका? तो अकल नहीं आती, समझ नहीं आती इस बात में कि इकट्ठे होने के बाद संविधान बचता है। पर हमारे तो लोग हैं जो जगाने वाले हैं, वो क्या कहते हैं, सुरक्षा, संवर्धन, सहयोग, पता नहीं क्या क्या संविधान के बारे में करते रहते हैं और संविधान को पढ़ाने में लगे पड़े हैं। डोर टू डोर संविधान को पढ़ाने में लगे पड़े हैं। पता नहीं भाई, डोर टू डोर पढ़ाने में संविधान में कौन सा तुम संविधान को बचा लोगे। संविधान ये कहता है कि इकट्ठे होके आओ, तुम संविधान के पढ़े लिखे हो या नहीं हो फर्क नहीं पड़ता। तुम चाहे एलएलबी हो, एलएलएम हो, या डॉक्टर हो, या इंजीनियर हो, या वकील हो या नहीं हो, फर्क नहीं पड़ता। तुम चाहे कैबिनेट मिनिस्टर हो या नहीं हो, चाहे मजदूर हो, चाहे किसान हो, या लूले हो, लंगड़े हो, फर्क नहीं पड़ता। तुम चाहे आदमी हो, औरत हो, फर्क नहीं पड़ता। तुम चाहे गांव में रहते हो, शहर में रहते हो, गरीब हो, मजदूर हो, दबे हो, कुचले हो, फर्क नहीं पड़ता। हर एक व्यक्ति का एक वोट है संविधान में। ये कितनी खूबसूरत बात है और कितनी पावरफुल बात है कि आप किसी भी हालत में कमज़ोर हो सकते हो, पर अपने अधिकार के क्षेत्र में कमज़ोर नहीं हो, वहाँ हिस्सा बराबर है। तो किसने मना किया इन सबको इकट्ठा होने के लिए? कौन रोकता है इकट्ठा होने के लिए? और जो रोकते